नमस्कार, मैं हूं नीरज कुमार और आप देख रहे हैं मी मीडिया न्यूज। वक्त हो गया है आज के ताजा तरीन खबरों का। एक दिन के लिए और बढ़ाई गई दिल्ली विधानसभा सत्र की कार्रवाई। अब 18 अगस्त यानी आज भी चलेगा सदन। बता दें कि आम आदमी पार्टी के विधायक कुलदीप कुमार के आग्रह पर उपसभापति राखी बिरलान ने दिल्ली विधानसभा के विशेष सत्र को एक दिन यानी आज 18 तारीख तक के लिए बढ़ा दिया है। उत्तर प्रदेश को हरा भरा बनाने के लिए योगी आदित्यनाथ की पहल रंग ला रही है, जहां योगी आदित्यनाथ ने वृक्षारोपण महाअभियान 2023 के तहत स्वयं पौधारोपण कर इसका शुभारंभ किया। लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के सुप्रीमो और जमुई से सांसद चिराग पासवान ने एक बार फिर से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को आड़े हाथों लिया। चिराग ने कहा, अब नीतीश को लग रहा है हार का डर, इसलिए एनडीए में चाहते हैं वापसी। चिराग पासवान ने नीतीश कुमार द्वारा अटल बिहारी वाजपेयी के पुण्यतिथि पर अटल समाधि पर श्रद्धांजलि देने के बाद बिना किसी इंडिया गठबंधन अर्थात राहुल गांधी, केजरीवाल आदि नेताओं से मिले बगैर बिहार वापस आने को लेकर ये बातें कही। दिल्ली विधानसभा के विशेष सत्र के दूसरे दिन भाजपा नेताओं और आम आदमी पार्टी के विधायकों के बीच तीखी नोकझोंक हुई। यह नोकझोंक उस समय हुआ जब भाजपा विधायक विजेंद्र यादव ने कहा कि जब वे बोलते हैं तो मंत्री सौरभ भारद्वाज को डर लगता है, इसलिए उन्हें मुंह पर टेप लगाकर चुपचाप बैठना चाहिए। पंजाब विधानसभा की लोक लेखा कमेटी की सिफारिशों को दरकिनार करते हुए मुख्यमंत्री भगवंत मान ने स्पष्ट किया कि किसानों को मुफ्त बिजली जारी रहेगी और हम ना तो ट्यूबवेल की मीटरिंग करेंगे और ना ही किसानों में भेदभाव करके उनके ट्यूबवेलों की सब्सिडी बंद करने जा रहे हैं। हरियाणा के नूह मामले के बाद मुसलमानों के बायकॉट के वीडियो का मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया है, जहां दिल्ली हाईकोर्ट की महिला वकीलों के एक फर्म ने सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस DY Chandrachud को लेटर भेजा है, जिसमें सोशल मीडिया पर चल रहे मुसलमानों के बायकॉट के वीडियो और दूसरे सामग्री को हटाने की मांग की गई है। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक इस न्यूज को लाइक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज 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 लाइक और कमेंट कर दीजिए, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट का मैं कब से इंतजार कर रहा हूं। केंद्रीय गृह मंत्री आज नोएडा और ग्रेटर नोएडा के दौरे पर रहेंगे, जहां गृह मंत्री ग्रेटर नोएडा में तुत्याना गांव के पास सीआरपीएफ कैंप में पौधारोपण अभियान की शुरुआत करेंगे और अधिकारियों और कर्मचारियों को संबोधित करेंगे। जहां नोएडा सेक्टर 1 स्थित कृषक भारतीय कोऑपरेटिव लिमिटेड भवन में आयोजित कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के रूप में शामिल होंगे। मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव सीताराम येचुरी के नेतृत्व में पार्टी का 4 सदस्यीय शिष्टमंडल आज से 20 अगस्त तक मणिपुर के दौरे पर रहेगा, जहां माकपा द्वारा जारी एक बयान में यह जानकारी दी गई है।
कांग्रेसी सांसद और बंगाल कांग्रेस के अध्यक्ष अधीर रंजन चौधरी के निलंबन मामले पर आज विचार करेगी लोकसभा की विशेषाधिकार समिति। बता दें कि हाल ही में संपन्न संसद के मानसून सत्र में लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान कांग्रेसी नेता अधीर रंजन चौधरी द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेकर की गई कुछ टिप्पणियों और उनके आचरण के कारण 10 अगस्त को उन्हें सदन से निलंबित कर दिया गया था। आज से होने जा रहा है छत्तीसगढ़ ओलंपिक के तीसरे चरण की शुरुआत, जो 23 अगस्त तक चलेगी। बता दें कि मुख्यमंत्री भूपेश बघेल की पहल पर वर्ष 2022 में छत्तीसगढ़ के पारंपरिक खेलों को प्रोत्साहित करने, खेलों के प्रति जागरूकता फैलाने और खिलाड़ियों को अवसर प्रदान करने के उद्देश्य से इस ओलंपिक की शुरुआत की गई थी। हिमाचल प्रदेश में आए आपदा के बीच प्रदेश सरकार ने आज भी सभी स्कूली संस्थानों को बंद रखने का आदेश दिया है। यह फैसला बारिश के चलते ली गई है, जहां अभी तक विभिन्न गांवों और क्षेत्रों में कई जगह भूस्खलन होने से काफी जान माल का नुकसान हुआ है। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की अध्यक्षता में आज राजधानी जयपुर में राजस्थान ग्रामीण आजीविका विकास परिषद के एक दिवसीय सखी सम्मेलन का आयोजन होगा। इस अवसर पर मुख्यमंत्री राजीविका की महिलाओं के लिए कई बड़ी घोषणाएं कर सकते हैं। बिहार की राजधानी पटना से सटे बाढ़ में एनटीपीसी की 660 मेगावाट की दूसरी इकाई का आज केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आरके सिंह लोकार्पण करेंगे। बता दें कि एनटीपीसी बिहार की औसत दैनिक बिजली मांग के 90% से अधिक बिजली की आपूर्ति सुनिश्चित करता है। वहीं इस उद्घाटन समारोह में बिहार के ऊर्जा मंत्री विजेंद्र सिंह यादव, सांसद लल्लन सिंह सहित कई बीजेपी के दिग्गज नेता भी मौजूद रहेंगे। केंद्रीय मंत्री मनसुख मंडाविया ने गुजरात के गांधीनगर में आयोजित one earth one health advantage health care India 2023 कार्यक्रम का उद्घाटन किया, जहां उन्होंने कहा, भारत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में 1.5 लाख से अधिक आयुष्मान भारत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्रों के माध्यम से सार्वभौमिक स्वास्थ्य देखभाल के लक्ष्य को प्राप्त करने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। लोकसभा और विधानसभा चुनाव की तैयारी में जुटी बीजेपी ने राजस्थान में उत्तराखंड के विधायकों की ड्यूटी लगा दी है, जहां बीजेपी विधायकों को अलग अलग जत्थों में राजस्थान भेजा गया है। पहले जत्थे में 25 विधायक रवाना हो चुके हैं और दूसरे जत्थे में बाकी अन्य विधायक भेजे जाएंगे। भारतीय पत्थर गहराई एवं निर्माण मजदूर संघ सिरोही ने जिला कलेक्टर डॉक्टर भंवरलाल के माध्यम से मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को ज्ञापन भेजकर श्रमिकों की समस्याओं के निवारण की मांग की। उत्तराखंड वक्फ बोर्ड की बैठक में मॉडर्न मदरसों के प्रस्ताव को पास कर दिया गया, जहां देहरादून की रीठा, मंडी, खटीमा, रुड़की, रामनगर में मॉडर्न मदरसे बनाए जाने पर सर्वसम्मति बनी। वहीं सभी मदरसों में एनसीईआरटी की पुस्तकें लागू की जाएगी, जिसके लिए सभी बिंदुओं पर चर्चा हुई।
झारखंड के गोड्डा जिले में एक युवक के ट्रेन के चपेट में आने से मौत हो गई। यहां मालगाड़ी की चपेट में आने से नीतीश कुमार नाम के लड़के की मौत हुई। यह दुर्घटना उस वक्त हुई जब नीतीश नाम का लड़का खेत पर ट्रैक के जरिए काम पर जा रहा था और लापरवाही के कारण ट्रेन के चपेट में आ गया। छत्तीसगढ़ आम आदमी पार्टी की यूथ विंग ने बढ़ती बेरोजगारी को लेकर छत्तीसगढ़ की राजधानी रायपुर में जमकर प्रदर्शन किया। इस दौरान प्रदेश अध्यक्ष रविंद्र सिंह और सचिव अरुण नायर के नेतृत्व में पहुंचे आप यूथ विंग कार्यकर्ताओं ने कांग्रेस सरकार पर युवा विरोधी होने का आरोप लगाया। मध्य प्रदेश में होने वाले चुनाव से पहले कांग्रेस पार्टी ने अपने मध्य प्रदेश चुनाव प्रभारी को बदल दिया है, जहां पार्टी ने जेपी अग्रवाल को हटाकर उनके जगह रणदीप सुरजेवाले को मध्य प्रदेश कांग्रेस का प्रभारी बना दिया है। बता दें कि कमलनाथ के प्रदेश अध्यक्ष बनने के बाद पार्टी ने चौथी बार प्रदेश प्रभारी बदला है। हिमाचल प्रदेश में आए आपदा पर पूर्व सीएम जयराम ठाकुर ने कहा कि प्रदेश में अब तक जो भी कार्रवाई की गई है वह आपदा के बाद की गई। आपदाग्रस्त क्षेत्रों में जहां गंभीर स्थिति अभी भी बनी हुई है वहां व्यवस्थाएं की जानी चाहिए। राजधानी शिमला में भी पहले से उचित कदम नहीं उठाए गए, इसीलिए नुकसान बड़ा हो गया। लद्दाख में करगिल हिल काउंसिल चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस के बिखरते कुनबे को बचाने के लिए पार्टी के वरिष्ठ नेता राहुल गांधी लद्दाख पहुंच गए हैं, जहां राहुल गांधी 2 दिवसीय दौरे पर लेह में पार्टी नेताओं से बैठक कर क्षेत्र में खोया हुआ जनाधार हासिल करने की रणनीति बनाएंगे। माना जा रहा है कि पार्टी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ मिलकर चुनाव लड़ सकती है। बंगाल से भाजपा सांसद लॉकेट चटर्जी ने अपने संसदीय क्षेत्र हुगली में बढ़ते विवाद की घटनाओं को लेकर केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह को पत्र लिखकर केंद्रीय बलों की तैनाती की मांग की है। शिवसेना नेता संजय राउत के करीबी सुजात पाटकर को EOW ने गिरफ्तार कर लिया है, जहां अदालत में पेश करने के बाद अदालत ने पूछताछ के लिए 5 दिन के रिमांड पर भेज दिया। तो ये थी आज की ताजा तरीन खबरें। ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल को दबाइए, वीडियो को लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए ताकि देश और दुनिया के तमाम खबरों से आप और आपके जानने वाले रह सकें अपडेट।